Good evening all of you. आप सभी लोगों का स्वागत है फोकस Concepts पर। आज जो कॉन्सेप्ट है देखो, उसमें हम समझेंगे इन एक्सप्रेशंस को कैसे सॉल्व करना होता है। मतलब ये रिकरिंग डिजिट्स है जिन पर बार लगा होता है। दो अप्रोचेज इसकी होती है। पहली अप्रोच आप लोगों को पता है कि जितने बार होते हैं उतने ही नीचे नाइन आते हैं, बट वो काफ़ी बड़ी अप्रोच है, इसके लिए काफ़ी टाइम आपको लगेगा। उससे अच्छी अप्रोच मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। देखो, एक ही स्टेप में आप ख़त्म कर सकते हो क्वेश्चन को। करना क्या है आपको, बड़े ध्यान से बस एक बार ही समझना है। मैं समझाता हूँ। देखो, यहाँ जो आपको एक्सप्रेशन नज़र आ रहा है, इधर total number of terms three है। तो आपको ना दो चीज़ें देखनी है, डेसिमल के बाद कितनी डिजिट्स है जिन पर बार नहीं है, और डेसिमल के बाद कितनी डिजिट्स है जिन पर बार है। जैसे समझते हैं, देखो ये टर्म आपको नज़र आ रही है, तो डिजिट्स विदाउट बार यहाँ पर हमें एक नज़र आ रही है, मतलब ज़ीरो पर बार नहीं है, तो हमने लिखा एक डिजिट है। यहाँ हमें विदाउट बार कोई भी डिजिट नज़र नहीं आ रही, सब पे बार है, तो हमने लिखा यहाँ ऐसी कोई डिजिट नहीं है। और यहाँ हमें नज़र आ रही है एक डिजिट विदाउट बार, तो हमने लिखा एक। आपको करना क्या है कि इनमें से मैक्सिमम नंबर उठाना है सबसे बड़ा, और वन ज़ीरो वन में से सबसे बड़ा नंबर वन होता है। दूसरी बात, डेसिमल के बाद हमने देखना है कि डिजिट्स विद बार, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो एक डिजिट पर बार है, एक लिखा। यहाँ पर दो डिजिट्स पर बार है तो दो लिखा, और इधर भी दो डिजिट्स पर बार है तो दो लिखा। इन तीनों नंबर्स का आपको लेना है एलसीएम, बहुत छोटा सा एलसीएम है दो। अब समझना है पैटर्न कि कैसे हमें इन नंबर्स को लिखना है। अच्छा देखो कैसे लिखना है इनको। सबसे पहली बात तो ये है कि जो अभी हमने ऊपर समझा है कि भाई डेसिमल के बाद ना एक डिजिट पर बार नहीं होना चाहिए, तो हमने एक डिजिट छोड़ दी। उसके बाद हमने समझा है कि दो डिजिट्स पर बार होना चाहिए, फिर हमने दो डिजिट्स देखो बार के साथ ली, और ये दो डिजिट आपको और चलानी है। तो टोटल हमें इस पैटर्न में नंबर को लिखना है। कैसे लिखना है वो भी समझते हैं। जैसे मान लो मुझे इस नंबर को लिखना है इस पैटर्न में, डेसिमल के नीचे आप डेसिमल लिखोगे और डेसिमल से पीछे कुछ भी है आप लिखते चलोगे। अच्छा, डेसिमल के बाद जैसे कि आपने लिखा ज़ीरो थ्री, और जहाँ तक आपने ये नंबर्स फिक्स किए देखो यहाँ तक, तो आपको उसी नंबर को चलाना है आगे जिस पर बार है, और बार देखो यहाँ पर तीन पे है, तो आप आगे तीन को चलाते चलिए जहाँ तक आपने फिक्स किए। उसी तरीके से अगर आप इस नंबर को लिखना चाहते हो तो डेसिमल के बाद आपने ज़ीरो नाइन लिखा और आपने देखा कि भाई आगे भी ज़ीरो नाइन ज़ीरो नाइन ही चलेगा, लेकिन वहीं तक जहाँ तक हमने फिक्स किया है। यहाँ ध्यान से देखो ज़ीरो पॉइंट मतलब सिक्स के बाद आपको नज़र आ रहा होगा कि बार टू थ्री पर है, तो इसीलिए जो आगे हमने चीज़ें चलाई वो टू थ्री चलाई जहाँ तक हमने पोजीशन फिक्स की है। लास्ट में क्या करना है, क्योंकि एक्सप्रेशन को जोड़ना था तो जब आप इनको जोड़ोगे तो तीन और तीन छः मिल रहे हैं।
नौ और तीन बारह और दो चौदह का चार एक कैरी करोगे तो तीन और तीन छः और एक सात, नौ और तीन बारह और दो चौदह का चार एक कैरी किया और छः और एक सात, इधर ज़ीरो। अब आप ध्यान से समझो, आपने जहाँ पर बार लगाया है ना उससे आगे के डिजिट्स को नहीं देखना, मतलब हमें सिर्फ ज़ीरो पॉइंट सेवन फोर सेवन को देखना है। और जैसे कि हमने पैटर्न पहले समझ लिया था, बार लगेगा अगली दो पर, एक आपको रखनी है विदाउट बार, तो आंसर होगा ज़ीरो पॉइंट सेवन फोर सेवन और बार होगा फोर सेवन पर। उम्मीद है ये चीज़ समझ में आई होगी। अगर अभी भी कोई कमी पेशी रह गई तो एक और ऐसा क्वेश्चन कर लेते हैं और इसके बाद पाँच क्वेश्चन आपको मिलेंगे असाइनमेंट में। देखो भाई फिर से एक बारी क्वेश्चन सामने है। यहाँ पर सबसे पहला काम क्या होगा, डेसिमल के बाद कितनी डिजिट्स है जो विदाउट बार है। तो आप देख पा रहे हो यहाँ पर कोई भी नहीं है, यहाँ एक है, यहाँ एक है, मैक्सिमम क्या होगा एक। उसके बाद देखना है डेसिमल के बाद डिजिट्स विद बार। यहाँ देखो ध्यान से, एक पर बार है, इधर दो डिजिट्स पर बार है और इधर एक डिजिट पर बार है। एलसीएम फिर से दो होगा। तो यहाँ भी वही पैटर्न बना कि भाई डेसिमल के बाद एक डिजिट रखनी है विदाउट बार और दो रखनी है विद बार, और दो डिजिट्स हम अपनी मर्जी से आगे चलाएंगे। अब कैसे नंबर्स को लिखना है देखो, तो सबसे पहले जो 22.4 है तो 22 तो रहेगा देखो डेसिमल से पहले, और डेसिमल के नीचे डेसिमल के बाद आपने लिखा 4। अच्छा आगे भी देखो क्योंकि बार 4 पर है तो 4 चलता चलेगा जहाँ तक आपने नंबर्स को फिक्स किया है। उसी के नीचे आप इसको लिख लो, 1122 के नीचे आ गया, और आगे आप लिखोगे 5, और बार क्योंकि 6 7 पर है तो आप 6 7 को आगे चलाते चलोगे। तीसरा नंबर आप लिखोगे तो भी ऐसे लिखोगे कि 33 डेसिमल से पीछे आएगा और उसके बाद 5 और आगे चलता चलेगा 9 क्योंकि 9 पर बार है। और शुरुआत वाले देखो दो नंबर्स को जोड़ना है और नीचे वाले नंबर को घटाना है, मतलब इनको जोड़ना है और इसमें से ये घटाना है। तो चार और सात ग्यारह में से नौ गया दो, चार और छः दस में से नौ गया देखो एक, सात और चार ग्यारह में से नौ गया दो, उसी तरीके से छः और चार दस में से नौ गया एक, और छः और पाँच नौ में से पाँच गया चार, बाईस और ग्यारह तैंतीस में से तैंतीस गया ज़ीरो। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जहां आपने बार लगाया है उसके बाद आपको नहीं देखना, तो आप कहोगे ज़ीरो पॉइंट फोर वन टू और बार आएगा इस ट्वेल्व पर। तो अगर जो ये चीज़ आपको समझ में आई है तो आप देखो इन पांच क्वेश्चंस को करो और अपने अपने आंसर्स ना कमेंट बॉक्स में भी दो, और देखते हैं फिर मतलब किसके सही आंसर रहते हैं। थोड़ा सा मैं हिंट दे देता हूँ, देखो यहाँ बहुत से बच्चे कंफ्यूज होंगे, जैसे क्वेश्चन नंबर टू में उनको यहाँ माइनस नज़र आ रहे हैं। देखो ज़्यादा आसान होता है कि पहले हम जोड़ लें और फिर उसमें से घटा लें। मतलब आप इस नंबर के नीचे इस नंबर को लिखना और लास्ट में इसको लिखना, तो इनको जोड़ते चलना और उसी में से इसको घटाते चलना। तो उम्मीद है आप ये चीज़ समझ चुके होंगे और बाकी अगले कॉन्सेप्ट के साथ जल्द मिलते हैं। आप तब तक इसको अच्छे से समझो। चलो टेक केयर, बाय।